नमस्कार दोस्तों, मैं Sujeet Kumar Singh advance Excel training centre से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस YouTube video tutorial में, जहां आप सीखते हैं कंप्लीट एडवांस Excel. तो दोस्तों, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं आपके साथ एक सिंपल सी ग्राफ के बारे में। आ, कल या परसों किसी ने मुझे इस तरह के एक ग्राफ भेजा था, बोला था क्या हम इस तरह के ग्राफ बना सकते हैं। तो चलिए इसी ग्राफ के बारे में बताते हैं आपको कैसे बनेगा इस तरह के ग्राफ। जैसे आप देख रहे हैं ऊपर डेट डला हुआ है, एक नीचे दो दो अमाउंट है, दो अमाउंट तो, टोटल तो चार्ट में नहीं आता, तो दो अमाउंट है और नीचे उसका कंट्रीब्यूशन है। तो ये तो data होगा कुछ होगा, लेकिन मैं एक सिंपल सा data बनाता हूँ यहाँ पे। चलिए सबसे पहले एक सिंपल सा हम data तैयार करते हैं, फिर उसके ऊपर चार्ट तैयार करेंगे। तो ये हमारा डेट हो जाएगा, डेट में ये हमारा हो जाएगा सेल्स, सेल्स वन, या फिर कहें दिल्ली का सेल्स मान लीजिए, दिल्ली का सेल्स है, ये हमारा मुंबई का सेल्स है, ये हमारा ये है क्या बोलते हैं अचीव्ड है, टारगेट अचीव्ड, हमने इतना परसेंट टारगेट अचीव किया है। और मैं मान लीजिए इसका इसी महीने अप्रैल का ही मैं बना रहा हूँ, तो मैंने ले लिया बीस अप्रैल तक का, मानो मैंने ले लिया। और सेल्स के लिए मैं रैंड बिटवीन का रैंड बिटवीन का फॉर्मूला जो कि नॉर्मली यूज करता हूँ मैं हमेशा रैंडम data के लिए, हमने उसको बनाया हुआ है, लेकिन परसेंटेज भी तो चाहिए, तो रैंड बिटवीन से परसेंटेज नहीं आएगा, तो हम एक रैंड का फॉर्मूला है जो कि डेसिमल में देता है और परसेंटेज भी डेसिमल में ही होता है, हमने लेके एक रैंडम data बना लिया, इसको परसेंटेज में हमने कन्वर्ट कर दिया और पूरे data को कॉपी किया और इस पे वैल्यू पेस्ट कर दिया ताकि रैंड बिटवीन और जो रैंड का फॉर्मूला है वो रिमूव हो जाए और बार बार मेरा चेंज ना हो। और फॉर्मेटिंग करना चाहे तो इसकी फॉर्मेटिंग भी मैं कर दिया, हमने बोल्ड कर देता। अब मैं इस पे चार्ट बना इन तीनों को सिलेक्ट करता हूँ। अगर मान लीजिए इसमें नीचे टोटल है तो टोटल को सिलेक्ट मत कीजिएगा, टोटल चार्ट में नहीं आना चाहिए, तो वन बाई वन आपको करना पड़ेगा फिर। तो यहाँ पे हमने इस चार्ट को नहीं इसको लिया ताकि एक सीरीज जो है एक ही बने, और हमने इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ।
अब इसमें हम राइट क्लिक करके करते हैं चेंज सीरीज चार्ट टाइप। तो नीचे देखिए यहाँ पे अचीव टारगेट है, स्केप्ट कॉलन है, इसको हम ले लेते हैं लाइन, ये हमारा लाइन चार्ट होगा। और फिर इसकी सेकेंडरी एक्सेस कर देते हैं, क्योंकि ये तो डेसिमल में है ना, इसलिए सेकेंडरी एक्सेस हमने कर दिया, ये हमारा सेकेंडरी एक्सेस हो गया। अब इसकी एक बार बात करें हम यहाँ पे, तो ये हमेशा बीच में ही है हमारा सेकेंडरी एक्सेस, क्योंकि इसकी परसेंटेज बहुत कम है इसलिए बीच में ही मोस्टली रह रहा है, नीचे ऊपर ही हो रहा है। जैसे जैसे हमारा बढ़ रहा है यहाँ पे, इसको ये कंट्रीब्यूशन है, मतलब इसका मतलब ये टारगेट नहीं, यहाँ पे कंट्रीब्यूशन कर देता हूँ ताकि उसी तरह का चार्ट बने। कंट्रीब्यूशन में हमने यहाँ पे क्या किया हुआ है, टोटल हमने यहाँ पे ऐड कर लिया, इसका टोटल और इसका टोटल, इन दोनों का टोटल। फिर यहाँ पे हम कर रहे हैं सम, सम में इसको ले रहे हैं और इसको डिवाइड बाई आ गया। तो इसमें मैंने पहला बी बी टू फेंक सकता हूँ, पहले बी को फ्रीज कर देता हूँ, बाकी बी को फ्रीज नहीं करना है, और इसको एफ फोर कर देता हूँ। तो फिर इसको आगे की तरफ हम इसको ड्रैग कर देते हैं। सेम उसी तरह से कंट्रीब्यूशन बढ़ रहा है, हंड्रेड तक चला गया, इसमें हंड्रेड तक गया है, तेरह तक गया है। तो इसको बीच में रखने के लिए हमने क्या किया, राइट क्लिक करता हूँ, फॉर्मेट एक्सिस में गए और इसको दो कर देता हूँ, मतलब दो परसेंट बीच में आ गया, मैं कि यहाँ पे दो सौ तक का हमने कर दिया। अब इसमें कलर की बात करें तो नीचे हमारा रेड कलर है, तो हमने इसको सेलेक्ट, ऊपर थोड़ा सा बड़ा है थोड़ा सा, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, राइट क्लिक करते हैं, फॉर्मेट data सीरीज पे जाते हैं और इसकी जो गैप है इसको थोड़ा सा घटा देते हैं। जैसे जैसे अब गैप घटाएंगे थोड़ा सा ये बड़ा होता चला जाएगा। ऊपर वाले को मत चेंज कीजिए, ऊपर का चेंज कीजिएगा तो ये इस तरह से हट जाएगा, ऊपर वाला जैसा है वैसा रहने दीजिएगा। नाइन्टी फाइव परसेंट था, अब सही है। यहाँ पे हमने ये हो गया। दूसरी चीज़ हमारा जो ये है यहाँ पे एक सौ अस्सी तक है, बट हमारा data हंड्रेड तक ही गया है। तो इसको भी राइट, इसको भी सिलेक्ट करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ और इसको मैं एक सौ अस्सी की जगह पे हंड्रेड कर देता हूँ। थोड़ा सा बड़ा दिखेगा या छोटा भी दिखा सकते, कोई दिक्कत नहीं है, data के ऊपर डिपेंड करता है। अब यहाँ भी इस तरह का चार्ट दिख रहा है क्योंकि data इस तरह का, data चेंज होगा तो चार्ट इस तरह का ही दिखेगा ना सर। तो इसकी कलर रेड है तो मैं राइट क्लिक करता हूँ, फॉर्मेट सीरीज में जाता हूँ और इसकी जो कलर है फिल में इसका नहीं पैटर्न नहीं, यहाँ पे सॉलिड फिल में इसकी कलर को रेड कर देता हूँ और इसमें ब्लैक बॉर्डर नहीं है, इसमें बॉर्डर नहीं है, या बॉर्डर है तो बॉर्डर लगा भी सकते हैं। जैसे ब्लैक कलर का मैं सॉलिड लाइन लगाना चाहता हूँ, उसके बाद मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, इसकी कलर ब्लू है तो मैं सॉलिड फिल में नहीं, इसका ही ब्लैक कर देता हूँ लाइन, और यहाँ पे सॉलिड फिल या ऑटोमेटिक फिल जो भी है उसको हम यहाँ पे ब्लू कर देते हैं। उसके बाद मैं इस पर राइट क्लिक करता हूँ और ऐड data लेबल, हमने इसका data लेबल, सॉरी ये पूरा होना चाहिए तो एक ही सिलेक्ट हुआ है, ऐसा सेलेक्ट कीजिए पूरा सेलेक्ट हो, डबल क्लिक करने पे सिंगल सेलेक्ट होता है। फिर मैंने यहाँ पे फॉर्मेट data लेबल पे गया और यहाँ पे शो वैल्यू कर देता हूँ। एक मिनट इसको डिलीट करता हूँ, पूरा सेलेक्ट है, right click, add data label, data label add हो गया। अब यहाँ पे देखिए ऊपर में है फिल करके और आउटसाइड में, तो यहाँ हम इसकी अलाइनमेंट में हम आते हैं, इसको भी कर सकते हैं कि आपका जो है सेंटर में है, यहाँ पे इनसाइड एंड लेबल पोजीशन में।
ये तो अलाइनमेंट है तेरह का तिरछा करने के लिए, और इसके लिए नीचे हम इसको इस पर भी ऐड data लेबल करते हैं और हम इसको अलाइनमेंट यहाँ फॉर्मेट data लेबल इसको सेलेक्ट करते हैं यहाँ पे, और फिर इसकी जो अलाइनमेंट है यहाँ इनसाइड बेस कर देते हैं, इनसाइड बेस हो गया। और इस पे भी हम add click add data label कर देते हैं, लेकिन इसको ऐसे नहीं, इसको हम यहाँ आते हैं और राइट हो गया, अबव अबव कर देता हूँ, अबव पे, और इसकी फिल कलर इसमें हम फिल कर देते हैं सॉलिड फिल, ब्लू नहीं, इसके जगह पे कोई और कलर लेते हैं जो कि दिखे, इस तरह के कलर दे सकते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे कलर दिया हुआ, लेकिन ऊपर चले गया तो इसको हम बिलो कर देते हैं, एक मिनट, इसको हम बिलो कर देते हैं ताकि नीचे रहे। इस तरह से आपका दिख गया। अलाइनमेंट में इसको हम ये आपका इनसाइड एंड हो गया। इसको भी अगर कलर करना चाहे तो हम कलर कर सकते हैं। आ, इसकी फिल में हमने इसको सॉलिड फिल, और सॉलिड फिल में हम यहाँ पे कोई और कलर कर देते हैं, जैसे कि हमने इसको एक data के हिसाब से, और ये तो ये तो एक तो data हो गया, ये जो है data के हिसाब से चेंज होता है और साथ में अलग अलग वर्जन के हिसाब से। ये चार्ट दिख रहा है, ये टू थाउजेंड थ्री का चार्ट दिख रहा है, हाँ ये टू थाउजेंड थ्री का चार्ट दिख रहा है। नीचे डेट है, डेट का एंगल चेंज करना है आपको, तो राइट क्लिक करके फॉर्मेट एक्सिस में चले जाइए, यहाँ पे आपका अलाइनमेंट है, यहाँ से आप अपना अलाइनमेंट चेंज कर सकते हैं कि भाई इस तरह का डेट होना चाहिए, या लेफ्ट में, राइट में, मिडल में, सेंटर में होना चाहिए, तो ये आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं, या कितना डिग्री के एंगल पे होना चाहिए या डिफ़ॉल्ट होना चाहिए, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है यहाँ से। उसके अलावा आप यहाँ चार्ट डिज़ाइन पे जाइएगा तो यहाँ भी बहुत सारे के आपको बने बनाए फॉर्मेट मिल जाएंगे, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि उससे बेटर होंगे। दिख रहा आपको, इस तरह के फॉर्मेट भी लिया जा सकता है, इस तरह की चीज़ें भी किया जा सकता है। अब यहाँ पे चार्ट एलिमेंट में क्या क्या चाहिए, जैसे कि एक्सिस, मुझे एक्सिस तो ऐड ही है, एक्सिस टाइटल ऐड करना हमें नीचे ऐड करना चाहते हैं ये चाहिए, तो आप यहाँ से डिफाइन कर सकते हैं कहाँ कहाँ हमें एक्सिस को टाइटल देना है। साइड में देना था, जैसे ये नीचे भी देना है और साइड में भी देना है, इधर भी देना है, तो ये आपका अपना हिसाब से ले सकते हैं। यहाँ पे टाइटल ऑप्शन पे चले जाइए, यहाँ आपको टाइटल आ जाएगा, तो इसके डिपेंड करता है। बट मेन फीचर यही है कि इसको कन्वर्ट करके लाइन चार्ट में हमें कन्वर्ट करना होता है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको मेरे साथ लाइव ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करनी है तो मुझे कॉल कीजिए इस नंबर पे, और या फिर मेरी website I P T India dot com पे जाके आप डेमो क्लास का फॉर्म भर दें, या फिर आप मेरे रिकॉर्डेड पेन ड्राइव चाहते हैं तो रिकॉर्डेड पेन ड्राइव भी ले सकते हैं इस नंबर से। Thank you for watching this video, have a nice day.